नमस्कार, स्वागत है आप सभी का AgricultureGurudev के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है Sadaiv Patidar. तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आगे आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो जैसा कि आपको पता है, हमारा Soil Science का CRASH COURSE चल रहा है और Soil Science के CRASH COURSE में हमने जनरल इंट्रोडक्शन देख लिया था Soil Science का, ब्रांचेज ऑफ Soil Science और सॉइल शब्द की उत्पत्ति किस लैंग्वेज से हुई है, फादर ऑफ Soil Science कौन है, ये सब हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस कर लिया था। इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं सॉइल फॉर्मेशन के बारे में, अर्थ क्रस्ट के बारे में और सॉइल प्रोफाइल के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं हम सॉइल फॉर्मेशन से। तो पहला टॉपिक जो है आज के हमारे लेक्चर का वो है soil formation. Soil formed from weathering of rocks and minerals. तो जो सॉइल होती है वो वेदरिंग से बनती है, किसकी? रॉक्स एंड मिनरल्स की। मतलब जो रॉक्स होते हैं, जो मिनरल्स होते हैं, उनके टूटने पर सॉइल बनती है और यह एक धीमी प्रोसेस है। आगे लिखा हुआ है soil formation is a slow process. Soil formation एक धीमी प्रोसेस है। नेक्स्ट लिखा हुआ है formation of 1 inch soil needs 800 to 1000 years. ऐसा नहीं है कि पलक झपकते ही रॉक से या मिनरल से सॉइल अचानक से फटाक से सॉइल बन जाएगी, ऐसा नहीं होता है। कुछ बहुत लंबा समय लगता है और बहुत ही लंबा समय लगता है। तो कितना समय लगता है? 1 इंच सॉइल बनने में कम से कम 800 से 1000 साल लगते हैं। अगला टॉपिक हम देखते हैं अर्थ क्रस्ट के बारे में। तो अर्थ क्रस्ट क्या होता है? अर्थ लिखा हुआ है Earth's outer layer with thickness almost 5 to 35 kilometer is called earth crust. तो अर्थ की जो आउटर लेयर है जिसको हम क्रस्ट कहते हैं, उसकी थिकनेस अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग होती है। कितनी होती है? तो कुछ-कुछ जगहों पे 5 किलोमीटर की थिकनेस होती है कम से कम, और कुछ-कुछ जगहों पे 35 किलोमीटर तक भी अर्थ क्रस्ट पाया गया है। तो इसकी जो थिकनेस है वो हमने रेंज में डिसाइड कर दी, कितनी कर दी? 5 से 35 किलोमीटर। तो जो अर्थ क्रस्ट होती है, जो अर्थ की आउटर लेयर होती है जिसको हम अर्थ क्रस्ट कहते हैं, उसकी थिकनेस जो है 5 से 35 किलोमीटर होती है। आगे लिखा हुआ है most of the earth crust is made by igneous rocks. तो जो अर्थ क्रस्ट का अधिकतर भाग है, अधिकतर पार्ट जो है अर्थ क्रस्ट का इग्नियस रॉक से बना हुआ है। अगर कोई परसेंट में पूछे कि कितना पार्ट है अर्थ क्रस्ट का जो इग्नियस रॉक से बना है, तो 95% अर्थ क्रस्ट इग्नियस रॉक से बना हुआ है। आगे चलते हैं, आगे बताया गया है किसके बारे में, chemical constituent of earth crust and soil forming rocks and mineral. तो अर्थ क्रस्ट कौन कौन से केमिकल, अर्थ क्रस्ट कौन कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट से मिलके बना है, सॉइल फॉर्मिंग रॉक्स और मिनरल्स क्या है, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए पहला पॉइंट बताया गया है earth crust is made up of different type of rocks and mineral matters. तो जो अर्थ क्रस्ट होता है, अर्थ की जो आउटर लेयर होती है, वो अलग-अलग तरीके के रॉक्स और मिनरल से मिलकर बना होता है। Next, all type of rocks are made up of mineral and different element. तो, तो जो रॉक होते हैं, जितने भी तरह के रॉक हैं वो अलग अलग तरीका के मिनरल से मिलके बनते हैं और जो मिनरल्स हैं वो अलग अलग तरीके के एलिमेंट से मिलके बनते हैं। आगे लिखा हुआ है approximately 98 types of element are found in earth crust. 98 type, अंठानवे तरह के अलग अलग एलिमेंट पाए गए हैं अर्थ क्रस्ट में। और इस इन एलिमेंट के पाए जाने का सीधा सीधा मतलब है कि इन एलिमेंट से मिलकर के अर्थ क्रस्ट बना हुआ है। ठीक है, अगला देखते हैं। In earth crust element oxygen is followed by silicon and aluminium on second and third position respectively. तो अर्थ क्रस्ट में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला एलिमेंट कौन सा है? ऑक्सीजन। आगे देखेंगे हम ऑक्सीजन का परसेंट कितना है, उसके बाद कौन आता है? सिलिकॉन, और उसके बाद आता है एल्यूमिनियम। सिलिकॉन सेकंड प्लेस पे है और एल्यूमिनियम थर्ड प्लेस पे है। फर्स्ट प्लेस पे कौन है? ऑक्सीजन, मतलब कि ये मेजर है, सबसे ज़्यादा इसका पोर्शन है। आगे बात लिखी हुई है नोट में एक, almost 98% of the earth crust consist of 8 element which are as follow. 98% earth crust. अब जो 98 एलिमेंट मिले थे उन 98 एलिमेंट में से ही 8 एलिमेंट ऐसे हैं जिनसे कि अर्थ क्रस्ट का अंठानवे परसेंट भाग बनता है। तो वो 8 एलिमेंट कौन-कौन से हैं, चलिए देखते हैं। तो लिखा हुआ है कंपोजिशन ऑफ अर्थ क्रस्ट। तो एक तरफ एलिमेंट्स लिखे हुए हैं, दूसरी तरफ उनका अमाउंट लिखा हुआ है परसेंट में। तो पहला एलिमेंट है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का परसेंट होता है 46.46%। दूसरे नंबर पे आपने जैसे पढ़ा था, हमने जैसा पढ़ा था कि दूसरे नंबर पे सिलिकॉन है जिसका परसेंट होता है 27.60%। तीसरे नंबर पे हमने देखा था एल्यूमिनियम जिसका परसेंट होता है 8.07%। उसके बाद आता है चौथे नंबर पर आयरन जिसका परसेंट होता है 5.06%। उसके बाद आता है कैल्शियम जिसका परसेंट होता है 3.65%। उसके बाद आता है सोडियम जिसका परसेंट होता है 2.75%। उसके बाद आता है पोटेशियम जिसका परसेंट होता है 2.60%। उसके बाद आता है मैग्नीशियम जिसका परसेंट होता है 2.20%। तो ये हो गया composition of earth crust. Earth crust जो अंठानवे तरह के अलग-अलग एलिमेंट से मिलकर बना है, उनमें से ये 8 एलिमेंट इंपॉर्टेंट होते हैं। इनसे 98% पोर्शन जो होता है अर्थ क्रस्ट का वो इन्हीं 8 एलिमेंट से मिलकर बना होता है। तो इनका जो परसेंट है वो हमने देख लिया अर्थ क्रस्ट में। आगे चलते हैं, ये ऐसे बताया गया है कि ऑक्सीजन कितना होता है, अप्रोक्सीमेट 46%। दूसरे नंबर पे सिलिकॉन आता है 28%, तीसरे नंबर पे आता है एल्यूमिनियम आठ परसेंट, उसके बाद आयरन है पाँच परसेंट और अदर्स जो दूसरे थे सोडियम, पोटेशियम, ये सब मिलके थर्टीन परसेंट। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे बताया है ऑक्साइड ऑफ डिफरेंट एलिमेंट। अब ये ऑक्साइड क्या होता है? तो जब भी कोई एलिमेंट ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है? ऑक्साइड बनाता है। तो जितने भी जितने भी एलिमेंट हमने देखे हैं उन सबके ऑक्साइड बनेंगे। ऑक्सीजन का ऑक्साइड नहीं बनेगा क्योंकि ऑक्सीजन से रिएक्ट होकर ऑक्साइड बनता है। तो पहला क्या है? Silicon oxide. सिलिकॉन ऑक्साइड, एक तरफ ऑक्साइड्स दिए गए हैं, एक तरफ उनका अमाउंट दिया गया है परसेंट में। तो पहला है सिलिकॉन ऑक्साइड जिसका परसेंट होता है 59 परसेंट, दूसरा है एल्यूमिनियम ऑक्साइड जिसका परसेंट होता है 15.20 परसेंट, तीसरा होता है आयरन ऑक्साइड जिसका परसेंट होता है 6.80 परसेंट, चौथा होता है कैल्शियम ऑक्साइड जिसका परसेंट होता है 5.10 परसेंट, अगला होता है सोडियम ऑक्साइड जिसका परसेंट होता है 3.70 परसेंट, उसके बाद लास्ट है मैग्नीशियम ऑक्साइड जिसका परसेंट होता है 3.50 परसेंट। तो यहाँ पे हमने देख लिया कि ऑक्साइड का परसेंट कितना है। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे जो है हमारा टॉपिक वो आता है सॉइल प्रोफाइल। तो सॉइल प्रोफाइल के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सॉइल प्रोफाइल क्या होता है, ठीक है, तो लिखा हुआ है a vertical section of soil through all its horizon and extending into the parent material and the individual layers are regarded as horizons. नहीं आया समझ में? तो चलिए मैं बताता हूँ। तो जो आपने देखा होगा कहीं कहीं पे लोग कुआँ खोदते हैं या फिर पाइपलाइंस डालने के लिए जो ज़मीन खोदते हैं, तो जो ज़मीन खोदते हैं, जो वर्टिकली जब ज़मीन खोदते हैं तो सबसे पहले हमको कुछ कुछ सेंटीमीटर्स तक मिट्टी दिखती है, उसके बाद फिर थोड़ा सॉफ्ट वाला जो होता है पत्थर आता है, उसके बाद थोड़ा हार्ड पत्थर आता है, उसके बाद सबसे लास्ट में जाके जो सबसे ज़्यादा हार्ड पत्थर आता है वो बेड रॉक्स होता है। तो इसी को हम जो ये वर्टिकल सेक्शन है, सोइल को वर्टिकली काट देना, इसी को हम सोइल प्रोफाइल कहते हैं। जो इसकी इंडिविजुअल लेयर्स होती है, जो अलग अलग लेयर्स होती है, उनको हमने होरिजोन्स नाम दे दिया। आगे देखते हैं, these horizons above the parent material are collectively referred to as the solum. ठीक है, तो जो पेरेंट मटेरियल मैंने आपको जो बताया ना, ये जो पेरेंट मटेरियल, पेरेंट मटेरियल क्या है, ये बेड रॉक्स हैं। बेड रॉक्स के ऊपर वाला जितना भी पोर्शन होता है उसको हम सोलम कहते हैं, और लेटिन में सोलम का, सोलम वर्ड का मतलब सोइल होता है। ठीक है, आगे देखते हैं, the layers resulting from soil forming processes are grouped under five heads O, A, E, B and C, and all this horizon in combination are called master horizon. तो जो सॉइल प्रोफाइल है, सॉइल प्रोफाइल में पांच तरह, पांच होरिजोन है। कौन कौन से? O horizon, A horizon, E horizon, B horizon, C horizon और आर होरिजोन। तो ओ होरिजोन को ऑर्गेनिक होरिजोन कहा जाता है, ए होरिजोन को मिनरल ठीक है, ओ को ऑर्गेनिक कहा जाता है, ए को मिनरल होरिजोन कहा जाता है, वैसे ही आर को रॉक होरिजोन, जो रॉक वाला होरिजोन है वो कहा जाता है। आगे चलते हैं, तो जो होरिजोन्स हैं सॉइल के, सॉइल्स के होरिजोन पांच तरह के होते हैं। तो देखते हैं पहला होरिजोन, पहले होरिजोन के बारे में बताया गया है organic horizon. Organic horizon above mineral soil. जो ऑर्गेनिक होरिजोन होता है ये मिनरल सॉइल के ऊपर होता है। Occurring commonly in forest area, such O horizon is visible in virgin soil and absent in arable soil. तो ओ जो अल्फ़ाबेट है वो ऑर्गेनिक को डिनोट करता है और ओ से ऑर्गेनिक होरिजोन होता है जो मिनरल सॉइल के ऊपर होता है। और ये अधिकतर कहाँ देखा जाने वाला होरिजोन है? ये फॉरेस्ट एरियाज में देखा जाने वाला होरिजोन है। और ये होरिजोन अधिकतर वर्जिन सॉइल्स में दिखता है और कहाँ पे एब्सेंट होता है? अरेबल सॉइल्स में। तो दो दो शब्द हैं, एक तो वर्जिन सॉइल्स और एक अरेबल सॉइल्स, और दोनों ही एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। वर्जिन सॉइल्स कहें तो वो सॉइल्स होती हैं जहाँ पे कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस अभी तक नहीं की गई है, ठीक है। और अरेबल सॉइल्स वो सॉइल्स होती हैं जिनमें कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस हम कर चुके हैं, ठीक है। तो फॉरेस्ट एरिया ऐसी ही तो सॉइल्स हैं जहाँ पे हम कभी कल्टीवेशन करने नहीं जाते हैं, इसलिए वहाँ पे ऑर्गेनिक होरिजोन दिखाई देता है। उसके बाद है ए होरिजोन। ए होरिजोन को हम कहते हैं मिनरल होरिजोन, और मिनरल होरिजोन का भी सबसे ऊपरी पार्ट, ऊपरी हिस्सा है, इसलिए इसको कहा जाता है टॉप मोस्ट मिनरल होरिजोन। इसके बाद ए का ही एक सब्सिडियरी या सब पार्ट आता है जिसको हम ई या ए टू होरिजोन कहते हैं, ठीक है। इसको कहा जाता है होरिजोन ऑफ मैक्सिमम एल्यूविएशन, ठीक है। अब इसको हो, इसको क्यों कहा जाता है होरिजोन ऑफ मैक्सिमम एल्यूवेशन? कौन कौन सी एल्यूवेशन, कौन कौन सी चीज़ का एल्यूवेशन? क्ले का, आयरन का, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का, ठीक है, इनका एल्यूविएशन होता है। तो सबसे पहले आपको दो चीज़ें समझना पड़ेगी। एक होता है एल्यूविएशन। एल्यूविएशन मतलब कि किसी भी चीज़ का पानी के साथ घुल के नीचे चले जाना, ठीक है, ये होता है एल्यूविएशन। किसी भी चीज़ में से, जैसे कि क्ले हो गया, आयरन और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड हो गए, इन सब का पानी के साथ मिलके नीचे चले जाना, मतलब कि ये ये जहाँ पर थे वहाँ से ये अनअवेलेबल होकर नीचे वाली लेयर में चले गए हैं। तो इसीलिए ये जो ए टू होरिजोन होता है इसको कहते हैं होरिजोन ऑफ मैक्सिमम एलिवेशन, क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो होता है इनका सबका लॉस होता है, किस किस का, क्ले का, आयरन का और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड का, and a corresponding concentration of resistant mineral such as quartz and sand, ठीक है। तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंट मिनरल होते हैं कौन कौन से, जैसे कि क्वार्ट्ज हो गया और सैंड हो गया, यही यहाँ पे केवल रुकते हैं, बाकी सब जो लीचेबल एलिमेंट होते हैं वो सब लीच होकर नीचे चले जाते हैं। उसके बाद अगला आता है बी होरिजोन, इसको कहते हैं होरिजोन ऑफ मैक्सिमम एक्यूमुलेशन। तो जो इल्यूविएशन मतलब कि जो बहने की जो मिनरल्स जो हैं पानी के साथ घुल के नीचे जाते हैं तो उसको क्या कहते हैं हम, एल्यूविएशन। और जब मिनरल्स जा रहे हैं जा रहे हैं जा रहे हैं तो एक जगह रुकेंगे, और किस जगह पे रुकेंगे, जिस जगह पे रुकेंगे उस जगह को हमने बी होरिजोन नाम दे दिया, बी होरिजोन नाम दे दिया और उसको एक टर्मिनोलॉजी दे दी इल्यूविएशन, आइल्यूविएशन, सॉरी आइल्यूविएशन जो होता है मतलब कि एक्यूमुलेशन को डिनोट करता है ऑफ मिनरल। अब तो कौन कौन से मिनरल का एक्यूमुलेशन होगा, अब जो मिनरल्स ऊपर से बह के आए हैं उन्हीं का ही एक्यूमुलेशन होगा। तो कौन कौन से मिनरल्स ऊपर से बह के आए हैं, तो आयरन और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड, सिलिकेट क्लेस, ठीक है, and also calcium carbonate, calcium sulphate and other salt in arid zones. अगर एरिड जोन्स में बात करूँ तो कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम सल्फेट ये सब भी नीचे चले जाते हैं। और organic matter content is generally higher than that of E, या ए टू होरिजोन या ई होरिजोन के कंपैरिजन में बी होरिजोन में ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होता है। आगे चलते हैं, आगे आता है सी होरिजोन। सी होरिजोन में लिखा गया है unconsolidated material underlying the solum A and B zone of the least weathering accumulation of calcium magnesium carbonate. Unconsolidated material से मतलब है कि जो मुरम जैसे जो पत्थर होते हैं जो थोड़े सॉफ्ट होते हैं नेचर में, वो सब यहाँ पे होते हैं, ठीक है। और इसमें वेदरिंग जो जोन ऑफ लीस्ट वेदरिंग, इसमें वेदरिंग इस होरिजोन की में वेदरिंग भी सबसे कम होती है। और यहाँ पे एक्यूमुलेशन किन किन चीज़ का होता है, तो कैल्शियम और मैग्नीशियम कार्बोनेट्स का एक्यूमुलेशन होता है। आगे लिखा गया है आर होरिजोन के बारे में। आर होरिजोन में जो आर होता है वो किसको डिनोट करता है, रिगोलिथ को डिनोट करता है, ठीक है। और रिगोलिथ क्या होता है, the unconsolidated product of rock by weathering. जो अनकंसोलिडेटेड प्रोडक्ट है रॉक्स का, जो वेदरिंग के प्रोसेस से बना है, उसको हम रिगोलिथ कहते हैं। Soil material above the earth surface that is bed rock. Such weathered material is either the inherent product of the underlying rock or is deposited on other bed rock by transporting agent. तो ये जो ये जो वेदरिंग की प्रोसेस से डिपॉजिट होने वाला या फिर खुद का जो इनहेरेंट निहित है वो ऐसा ही है, पहले से ही ऐसा है, तो ये रेगोलिथ। तो हमने आज के लेक्चर में क्या-क्या पढ़ा, सॉइल फॉर्मेशन के बारे में, अर्थ क्रस्ट के बारे में और सॉइल प्रोफाइल के बारे में। इसके पहले हमने सॉइल प्रोफाइल जो अर्थ क्रस्ट में हमने क्या-क्या देखा था कि जो अर्थ क्रस्ट है उसमें कौन-कौन से एलिमेंट का कितना-कितना कंट्रीब्यूशन है और उनके ऑक्साइड का कितना कंट्रीब्यूशन है। तो चलिए मिलते हैं अब हम हमारे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।